जोहार, nayidishayein में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ निधि कुमारी। सामाजिक समानता समाज में सुख का मूल आधार होता है। कोई भी ऐसा समाज जहां रहने वाले नागरिक को इक्वल अपॉर्चुनिटी ना मिले, वो ना ही वक्त के साथ अलग-अलग समस्याओं का एक ब्रीडिंग ग्राउंड हो जाता है, बल्कि उसके साथ ही विकास में एक सबसे बड़ा हिंड्रेंस भी बन जाता है। अपने इस शो के ज़रिए हम आपको हमेशा ऐसे लोगों से मिलवाते हैं, ऐसे संस्थान से मिलवाते हैं जो अपने प्रयासों के ज़रिए हमारे स्वा-, समाज में ना सिर्फ इक्वालिटी की तरफ काम कर रहे हैं, बल्कि उसके साथ-साथ वो समस्याएं जो समाज में उभर कर आए हैं उसके निदान के लिए भी काम कर रहे हैं। आज हम आपको उस कड़ी में ऐसे ही एक ख़ास मेहमान से मिलवाने वाले हैं जो बीते कुछ वर्षों से झारखंड में humantrafficking जैसे समस्याओं पर काम कर रही हैं, उसके साथ-साथ लाइवलीहुड, आ, पर वो काम कर रही हैं, एग्रीकल्चर के क्षेत्रों में काम कर रही है और यहाँ रहने वाले लोगों को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिल सके उसके तरफ अपनी कदम बढ़ा रही हैं। हम अपने स्टूडियो में स्वागत करना चाहेंगे समाज सेवी और उसके साथ ही आश्रय की सचिव सोमी दत्ता का। सोमी, आपका हमारे कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
जोहार सभी को।
अम, जैसा हम अग-, अक-, अक्सर इस बारे में बात करते हैं कि समस्याएं तो हर किसी को नज़र आ ही रही हैं, लेकिन बहुत कम ऐसे नागरिक होते हैं जो सामने बढ़कर उसके निदान के लिए कुछ काम करते हैं। अम, हम क्या कुछ प्रोग्राम्स चल रहे हैं, क्या काम हो रहे हैं झारखंड में, उस बारे में तो बात करेंगे ही, लेकिन उससे पहले हम जानना चाहेंगे कि आप हमारे दर्शकों को बताएं कि किस, क्या कुछ आपके लिए मोटिवेशन रहा था, आ, इस क्षेत्र में काम करने के लिए, सोसाइटी में काम करने को लेकर।
देखिए, बेसिकली मैं इस क्षेत्र की नहीं हूँ, मैंने एमएसडब्ल्यू परस्यू नहीं किया।
हम्म,
मेरा क्षेत्र भाषा रहा।
हम्म,
मैंने मास्टर्स लिंग्विस्टिक्स में किया, मैंने फॉरेन विदेशी भाषा में भी किया, फ्रेंच में किया। अभी हालांकि मैं थोड़ा अपने डायरेक्शन में भी काम कर रही हूँ as a translator, United Nations के साथ काफ़ी चीज़ों में ट्रांसलेशन का वर्क करती हूँ।
hmm,
बट कुछ एक आपने कहा कि मोटिवेशन, मोटिवेशन से ज़्यादा मेरे साथ जो उत्पीड़न और मेरे साथ जो घटना घटा वो एक बहुत बड़ा कारण रहा मेरा ये समाज सेवा में उतरने का।
हम्म,
आ, कारण ये था कि मैं मेरे घर में बहुत ज़्यादा उत्पीड़न की शिकार थी।
हम्म,
तो मेरी माँ छः महीने, जब मैं छः साल की थी तभी गुज़र गई और एजुकेशन सब कुछ मेरे दादा दादी जी के अंदर अन, मैं बड़ी हुई, तो मैं बहुत पढ़ी लिखी, अच्छा आराम से सब कुछ हुआ, पर उनके डेथ के बाद मेरे साथ बहुत अप्रिय घटना घटने लगी।
हम्म, हम्म,
तो मैंने अपने फ्रेंड को बताया, फिर मैं जब रांची आई तो उन्होंने मुझे सजेस्ट किया कि महिलाओं के ऊपर जो भी अत्याचार हो रहा है उसके लिए आश्रय काफ़ी काम कर रही है। तो मुझे तो बस एक आश्रय मुझे भी ज़रूरत थी, तो मैं जो हमारी संस्था की फाउंडर है अनीमा बा मैडम, उनके पास गई।
हम्म,
मैंने अपना जो भी परेशानी दुविधा जो भी था उसको बताया। उनके कारण ही मैं केस और जस्टिस के लिए लड़ाई कर पाई। और इस लड़ाई में एक ऐसा कड़ी भी आया जब मुझे पता चला कि सिर्फ मैं एकलौती, एक बहुत कष्ट लगता है कि आप काफ़ी पढ़े लिखे हैं, आप काफ़ी जानकार हैं, लेकिन जब अपनों से आपको लड़ना पड़ता है, जब समाज से आपको लड़ना पड़ता है, तो समहाउ आपको ऐसा महसूस होता है कि आपका पढ़ाई लिखाई, आपका समाज में रहना सब व्यर्थ है, क्योंकि आपका जो डिग्निटी है वो क्वेश्चनेबल हो जाता है। तो ये चीज़ तो मेरे को अंदर अंदर खा ही रहा था, पर अनफॉर्चुनेटली मैंने कुछ बहुत सारे केस स्टडीज़ मैंने किया जिसमें मैंने देखा कि ऑर्गन ट्रैफिकिंग से लेके सब कुछ, दुनिया बहुत क्रूड है, है ना। तो अगर किसी से अगर मैं डरती हूँ तो वो इंसान से डरती हूँ जो इंसान के रूप में हैवान होते हैं। तो जब आपने कहा कि हम लोग humantrafficking में काम कर रहे हैं, तो उसमें ऐसे ऐसे केसेस, ऐसे ऐसे चीज़ें हम लोग देखे हैं जिसमें सही में इंसानियत पे इंसान को भरोसा टूट जाता है, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए, है ना। बहुत पॉजिटिव अप्रोच के साथ हम लोग काम करते हैं। अगर कोई नेगेटिव है तो उसको पॉजिटिव करने के लिए भी इंसान में वो जुनून रहना चाहिए। मे भी मेरे पास वही जुनून था। और जब अभी हाल फिलहाल में वो मिशनरी ऑफ चैरिटी वाली केस हुई तो डीसी रांची काफ़ी हमारे ऊपर भरोसा करके हमें उज्ज्वला होम और सेंटर संभालने दिया। तो जितनी भी तेरह लड़कियां थी, चौदह पंद्रह साल की बच्चियां, जो लोग काफ़ी कम उम्र में माँ बन चुकी थी, उनका पीड़ा, उनका दिक्कत, उनका दुविधा, उनके साथ भी कुछ कुछ ऐसे केसेस थे जो वो खुलासा नहीं कर पाती थी।
हम्म।
देखिए, ये बहुत ही समाज में ज़रूरी है कि लोग जागरूक हो कि सिर्फ ये इम्पोर्टेंट नहीं है कि लड़कियां माँ बन गई, इतना कम उम्र में लोगों को क्या बोलेंगे, कैसे बोलेंगे। लोग इसी पहलू को ढकने में लड़कियों के साथ और शोषण कर लेते हैं।
हम्म, हम्म,
इंसान को आगे आके ये सोचना चाहिए कि वो किस मजबूरी से, किस, किस उत्पीड़न से गई है, और उस व्यक्ति को, उन लोगों को जेल में डालना चाहिए। समाज को आगे बढ़ के इस तरह के अपराधियों को जेल के अंदर डालना चाहिए और इसके लड़कियों के साथ न्याय होना चाहिए, क्योंकि एक कम उम्र में माँ बनने का शर्मिंदगी इतना ज़्यादा हावी हो जाता है कि वो लोग इसको भूल जाते हैं।
हम्म,
तो आ, ये सारे केसेस को देख के, चीज़ों को समझ के मैं समझ पाई हूँ कि मेरे साथ जो भी दुखद घटना हुआ वो काफ़ी छोटा था और शायद समाज में मेरे को इसी क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए बनाया गया था। हमारे सारे महिलाओं की एक टीम है, हम लोग मिलजुल के समाधान करते हैं। और इस क्षेत्र में सबसे इम्पोर्टेंट आपको जो मैंने बोला, हम लोग काफ़ी पॉजिटिव अप्रोच से काम करते हैं।
ज़रूरी है कि लड़कियाँ आर्थिक रूप से और मॉरली बहुत सुदृढ़ हो।
सशक्त हों। हुँ।
You know they should be strong inside.
hmm, hmm.
अगर स्ट्रॉन्ग नहीं होंगे तब वो लोग फाइट नहीं कर पाएंगे, तब बहुत सारे टैबूज, बहुत सारे स्टीरियोटाइप्स, बहुत सारे स्टिग्मा उन पे हावी हो जाएंगे, जिसके कारण हम लोग चीज़ों को छुपाते रह जाएंगे और इस कारण बहुत लोगों का मन बहुत आगे बढ़ जाएगा कि हाँ भाई ये करने से कोई फ़ायदा नहीं, मतलब कोई दिक्कत नहीं है, लड़की है रोएगी, कौन इस पे भरोसा करेगा।
हुँ, हुँ। हुँ, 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 हुँ।
तो ये सारे चीज़ों को पॉजिटिवली मोटिवेट करने के लिए, माइग्रेशन को अनसेफ नहीं होने के लिए ज़रूरी है कि लोग एजुकेशन पे फोकस करें, इकोनॉमिक सिक्योरिटी पे, एम्पावरमेंट पे फोकस करें और महिलाओं का लीडरशिप काफ़ी आगे बढ़ाया जाए।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो ये हम लोग का प्राइम थॉट्स है और इसी से हम लोग काम करते हैं। और मेरा आपने जैसे पूछा, मोटिवेशन से ज़्यादा मेरा खुद का एक हादसा था जिसके कारण मैं मदद मांगने आई, बट मुझे यहाँ पे बहुत मन लग गया, है ना।
बिल्कुल, बिल्कुल। हुँ, हुँ। हुँ, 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 हुँ। और कहीं न कहीं मुझे लगता है ये हमारा दुर्भाग्य ही है हमारे समाज का कि बदलाव के लिए हर कोई आवाज़ उठाते हैं, लेकिन जब कुछ स्टेप्स लेने की बारी आती है तो बहुत कम होते हैं जो सामने आ पाते हैं। और आपको तो खैर मेरा सलाम है सोमी जी <laughs> क्योंकि बहुत कम ऐसी महिलाएं हैं। अम, दुर्घटना तो हमेशा होती है, इस तरह के इश्यूज़ हर किसी के साथ हैं, लेकिन बहुत कम है जो सामने आकर खुद के लिए भी लड़ती हैं और उसके बाद दूसरों के लिए भी आवाज़ उठाती हैं। अम, फ़िलहाल हम चाहेंगे कि जैसे आपने कहा कि humantrafficking पे आप लोग काम कर रहे हैं, तो क्या कुछ इसके अंदर कुछ प्रोग्राम्स है जब आपको किसी, अ, लड़की को अगर रेस्क्यू करना है तो या क्या इसका कुछ प्रोसेस होता है?
हाँ, मैं प्रोसेस आपको बताती हूँ। हम लोग पूरा एक कॉम्प्रिहेंसिव मोड में काम करते हैं, जिसमें पहला हम लोग तीन पी को फॉलो करते हैं, that is prevention, prosecution and protection.
हम्म, हम्म। hmm, hmm.
So protection, prevention, सबसे पहले you say prevention is better than cure.
hmm, hmm.
So पहले लोगों को अगर जागरूक करते हैं, लोगों में जानकारी रहती है कि humantrafficking है क्या, मैं कोई भी humantrafficking हो सकता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
ये एक गलत सोच है कि जो लोग पढ़े लिखे होते हैं उनकी humantrafficking नहीं होती है।
हम्म, हम्म।
मैं बहुत पढ़ी लिखी हूँ, आप बहुत पढ़े लिखे हैं, आ, समाज में अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन कोई भी आपको किडनैप कर सकता है, आपके साथ शोषण कर सकता है।
हम्म, हम्म।
अगर देखा जाए तो यूएस सबसे ज़्यादा, it ranks the highest in humantrafficking, people are highly educated there.
हम्म। hmm, बिल्कुल। हम्म, हम्म।
So क्या है कि humantrafficking किसी के साथ भी हो सकता है। लोगों को awareness बहुत ज़रूरी है। जैसे हमारे माता पिता चिंता करते हैं हमारे लिए, कभी भी हम बाहर जाएं तो बार बार फ़ोन करते हैं, हम लोग उनको लाइव लोकेशन शेयर करते हैं। These are all preventive measures, ठीक है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो गांव में क्या होता है कि क्योंकि एक भाषा बहुत बड़ा बैरियर हो जाता है और उन लोगों को बहुत इच्छा रहता है, जैसे हमारी इच्छा रहती है कि हम दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़े, यहाँ पढ़े, सो we also migrate, हम भी माइग्रेट कम करते हैं काम के क्षेत्र में, पर उनके लिए ये दुर्भाग्य की बात है कि उनका जो माइग्रेशन होता है वो अनसेफ हो जाता है, क्योंकि नया शहर में वो लोग गुम से हो जाते हैं और उनका शोषण हो जाता है, उनको पता ही नहीं रहता, वो जाते हैं पॉजिटिवली, वो लोग यहाँ के राजा हैं, यहाँ पे खाने पीने की कोई कमी नहीं है, लेकिन वहाँ जाके उनके साथ अप्रिय घटना हो जाती है, उनको कोई बंदी बना लेता है और वो अपना बात और विचार को रख नहीं पाते क्योंकि भाषा बहुत अलग होता है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हाँ। हुँ, हुँ।
तो ये जहाँ पे हम लोग जितना भी दूर सुदूर एरिया में काम करते हैं तो प्रिवेंशन में हमारा प्राइम टेक्निक होता है कि इन लोगों को डिजिटली हर तरीके से कि आपके साथ क्या क्या अप्रिय घटना हो सकती है और आप उससे बचाव के लिए क्या क्या कर सकते हैं।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो इसके लिए हम लोग एक वॉच ग्रुप रखे हैं। जैसे कोई भी पंचायत मुखिया वाले लोग, वो लोग अपने रजिस्टर पे मेंशन करते हैं कि कौन व्यक्ति कहाँ पे गया, कौन सा ट्रेन टिकट है। तो कभी भी मैं यूथ को स्पेशली मोटिवेट करना पड़ता है कि कोई भी आपको, अभी क्या प्रचलन हुआ है, मैं बीच से काट के बोल रही हूँ कि एक ट्रेंड चला हुआ है हनी ट्रैप का।
हुँ, हुँ।
People are very active in Facebook and others. तो वो लोग क्या करते हैं कि आपको रिझा के, आपको एज इन गर्लफ्रेंड बना के, बॉयफ्रेंड ये करके लोगों को बुला लेते हैं बाहर।
हुँ, हुँ।
तो वो लोग भी जाते हैं मिलने और वहाँ पे फंस जाते हैं।
हुँ। हुँ, हुँ।
कुछ दिन रह के वो लोग उनको एंट्रैप कर लेते हैं, फिर उसके वो हफ्ता वसूलते हैं। ऐसा बहुत सारा केसेस सामने आया है जो महिला आयोग के साथ भी हम लोग जिसका निष्कर्ष किए हैं।
हुँ, हुँ।
तो ये बहुत ही ट्रेंड हो गया। तो लोगों को केयरफुल रहना पड़ेगा कि सोशल मीडिया में या हम लोग जो मोबाइल यूज़ करते हैं उसको किस तरह से यूज़ कर रहे हैं, क्या चीज़ होना चाहिए, क्या चीज़ मेरे लिए सही है, क्या चीज़ गलत है, कहाँ हम ट्रैप नहीं हो।
हुँ, हुँ।
तो ये चीज़ हम लोग प्रिवेंशन में करते हैं। प्रोटेक्शन में हम लोग ये करते हैं कि उनका ट्रैकिंग लेते हैं, कौन से ट्रेन में कौन से बस में, पुलिस को खबर देते हैं। और प्रोसिक्यूशन में अगर वैसा कोई केस होता है, जैसे एक ऑर्गन ट्रैफिकिंग का केस था, पूरा पंचायत मिल के जो दलाल था उसको अंदर घुसाया, तो वो छोटे बच्चों को स्कूल जाते वक्त उठा लिया करता था। तो हम लोग ने क्या किया कि पूरा पंचायत को इकट्ठा करके जेल में उसको डलवाया, फिर वो बाहर निकल गया तो और सबको को डराने लगा। तो वो सारी चीज़ हम लोग प्रोसिक्यूशन के लिए, फिर लीगल सपोर्ट, ये सारे चीज़ें करते हैं। इसके अलावा और एक पहलू है जो आईटीपीए एक्ट में आता है, जो हम लोग का लॉ है इमोरल ट्रैफिकिंग प्रिवेंशन एक्ट में, उसमें ये है कि रेस्क्यू होना चाहिए, रिहेबिलिटेशन होना चाहिए और रिपाट्रिशन होना चाहिए। रिपाट्रिशन बॉर्डर के लिए होता है, सपोज़ नेपाल से कोई आ गए तो उसके लिए भी एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर है जो फॉलो किया जाता है।
हुँ, हुँ।
और आपका रेस्क्यू हो गया, जो हम लोग उसमें रेस्क्यू बेसिकली पुलिस की काम होती है।
हम लोग उसमें एज एन इन्फॉर्मर काम करते हैं, जैसे पांचा हो गया, we we work as an informer. हम लोग उसके अंदर एक आदमी अपना छोड़ते हैं, क्या पहलू है, क्या इश्यूज़ है, ये सारे।
हम्म, हम्म,
कभी-कभी हमारे साथ ऐसा भी होता है कि कोई हमें फ़ोन कर देते हैं कि यहाँ पे कुछ बच्चे हैं, वो शायद कैद में हैं, ऐसे आए हैं काफ़ी, तो हम लोग फिर उस जगह को देखते हैं सही में सत्य है कि नहीं, उसके बाद पुलिस को बोलते हैं। तो एक दो ऐसे भी रेड हो, डायरेक्ट एसपी ने डायरेक्ट रेड करके बच्चों को निकाला है।
हम्म, हम्म,
तो उसमें हम लोग का काम था सिर्फ इंफॉर्मेशन देना, वो मेजर काम होता है एज अ ऑर्गेनाइजेशन। और हम लोग जो है आश्रय जो है, जैसे हमारा नाम है, हम लोग एक्चुअली स्पेशलाइज करते हैं रिहैबिलिटेशन में।
हम्म, हम्म,
रिहैबिलिटेशन में सारा मतलब फ्रॉम their education, food, अगर कोई प्रॉस्टिट्यूशन में भी वर्क कर रहा है तो उज्ज्वला में ये एकदम स्ट्रिक्ट गाइडेंस है दैट सारे वर्क जो है एक डिग्निफाइड वर्क है।
हम्म, हम्म, बिल्कुल।
इस पे one should not say that this is wrong, this is right.
हम्म।
So किसी भी किसी भी व्यक्ति को अपने हिसाब से काम करने की आज़ादी है, पीपल are matured. तो कोई भी है जिसको कोई भी तरह का प्रॉब्लम हो रहा है, कोई महिलाएं, वो उज्ज्वला होम में रह सकती हैं। उनका खाना पीना, हेल्थ चेकअप, सारा चीज़ ए टू जेड हमारा, प्लस उनको आत्म अम, क्या कहते हैं, सेल्फ रिलायंट बनाना बहुत इम्पॉर्टेंट होता है। तो कोई कोई ऐसी महिलाएं होती हैं जो लोग क्या करें, चीज़ों से काफ़ी टूट जाती है। जैसे एक फुटबॉलर था, यहीं का एक स्टोरी है कि एक फुटबॉलर था हमारे पास ही, वो महिला थी, उसके चार ठो बेटियां हो गई, तो वो अपने वाइफ को बहुत मारना चालू कर दिया।
हम्म, हम्म,
तो उस कारण से वो हमारे होम में आ गई संरक्षण के लिए। तो वो रही काफ़ी दिन, फिर उसको समझाया गया फैमिली, तो काफ़ी राउंड काउंसलिंग हुआ। तब कमीशन बना हुआ था नेशनल कमीशन फॉर वुमेन और Jharkhand state commission for women काफ़ी एक्टिव थी। तो फिर उनके साथ काउंसलिंग करके हम लोग फिर उसको घर भेज पाए। फिर उसका हम लोग बाद में हैंड होल्डिंग करते रहते हैं।
हम्म,
कभी-कभी हम लोग केस भी करते हैं, उसको बोलते हैं हम लोग कम्युनिटी बेस्ड स्क्रीनिंग पहले एक है ना, तो वो होम असेसमेंट होता है, घर में जाके चेक करते हैं बच्ची गायब है कि नहीं। सपोज़ हमको एक देहरादून से कॉल आ गया कि यहाँ पे चाइल्ड होम में एक लड़की है, ये शायद झारखंड की है, तो मैं उसका घर का डिटेल्स, तो मैं घर जाके वेरीफाई करती हूँ, होम वेरिफिकेशन रिपोर्ट, HIR बोलते हैं, होम इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट।
हम्म,
तो मैं एक एच I R करती हूँ, वो एच I R से मैं कंफर्म करती हूँ उस जगह को, शेल्टर को, सीडब्ल्यूसी को, कि यहाँ पे हाँ इनके माता पिता हैं, बच्चों के लिए परेशान हैं, फिर उनका कॉन्सेंट से उन लोगों को लेके आते हैं। तो गुजरात से भी काफ़ी सारी महिलाओं को, बच्चों को जो वहाँ के शेल्टर होम में थी, महिला आयोग का, क्योंकि वो लोग एक एज से ऊपर थी, तो स्पेशली हम लोग को डायरेक्शंस था कि इन लोग को लेके आना है, तो हम लोग फिर लेके आए, अपने होम में रखे कुछ दिन, जब तक फैमिली के साथ काउंसलिंग चलते रहा, फिर उसको फैमिली पे दे दिए। फैमिली पे तुरंत नहीं छोड़ देते इसलिए क्योंकि बहुत सारे ऐसे केसेस में ऐसा भी होता है कि समाज एक्सेप्ट नहीं करता है।
हम्म।
तो इसको बोलते हैं रीट्रैफिकिंग। लड़कियां आ तो जाती हैं पर क्योंकि वो अपने समाज से शोषित होती है वो फिर से भाग जाती हैं।
हम्म।
तो इस कारण क्या होता है कि जो उनको सपोज़ वो एक रेजा हिसाब से काम कर रही थी, उसको दिन का मिल रहा था 300-400, वो घट के उसको फिर 100 मिलता है, बोलता तुम तो हमें पकड़ा दी थी, तो वो और ज़्यादा उनके लिए दुर्भाग्यपूर्ण हो जाता है। इसी से हम लोग रीट्रैफिकिंग को प्रिवेंशन करना हमारा प्रायोरिटी है और इसीलिए अभी हम लोग ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, आ, जो मैंने कहा womenempowerment, economic empowerment, क्योंकि लड़कियां आर्थिक रूप से सशक्तिकरण होगा लड़कियों का, महिलाओं का, तो ही वो लोग आगे बढ़ सकेंगे और खुद के लिए खड़ी हो पाएंगी।
बिल्कुल, बिल्कुल। और वाकई फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस वुमेन्स के लिए अभी के टाइम में बहुत ही एसेंशियल हो गया है। कितने ऐसे केसेस हैं जहां पर आप विक्टिम हैं, काफ़ी लंबे वक्त से ये चल रहा है, पर क्योंकि फाइनेंशियली वो इंडिपेंडेंट नहीं है, जिस कारण कोई स्टेप नहीं ले पाती हैं। जैसा कि आपने कहा कि कहीं ना कहीं रिहैबिलिटेशन एक आप लोगों का मुख्य काम है। जब भी ये प्रोसेस चलता है किसी भी क्षेत्र से, फिर चाहे वो ट्रैफिकिंग हो गया या फिर कोई माइग्रेंट्स हो, तो एक मेंटली वो आपको काफ़ी ट्रैजिक, आपके लिए वो मेंटल हेल्थ को काफ़ी अफेक्ट करता है वो किसी भी विक्टिम के लिए। तो ये जो जब प्रोसेस होता है तो क्या यहाँ पे काउंसलिंग इन्वॉल्व होती है, उनके मेंटल हेल्थ पे क्या असर हुआ है, उससे उनको कैसे बाहर निकालना है, क्या उस पर भी आप काम करते हो?
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, हाँ, उज्ज्वला जब भी एक होम चलता है उसमें काउंसलर का हम लोग का पोस्ट रहता है और वो बहुत इम्पोर्टेंट रहता है।
हम्म, हम्म।
एक काउंसलर और एक डॉक्टर, ये दो चीज़ बहुत मैंडेटरी होता है। काउंसलिंग एक तरफ से सिर्फ बातचीत करके ही नहीं हो पाती है, क्योंकि कोई कोई क्षेत्र में काउंसलिंग में एक हिंड्रेंस ये आती है कि सपोज़ हमें एक संथाली लड़की मिली जो काफ़ी इंटीरियर एरिया से आई थी, साहेबगंज के एरिया, बॉर्डरिंग एरिया से, तो उसे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था, इनफैक्ट वो बता नहीं पा रही थी।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो जैसे कि हम लोग की जो लड़कियां होती है, जो रहती हैं, जो खुद काफ़ी अभी ये है अपने पेरेंट्स का वेट कर रही है, कोई तरह से they are waiting, वो लोग भी काफ़ी हेल्प करती हैं।
हम्म।
एक पीयर काउंसलिंग भी होता है जिससे काफ़ी इफेक्ट पड़ता है कि देखो हम उससे निकल आए हैं, तुम भी निकल जाओगी।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
वो जो एक चीज़ होता है, because humantrafficking एक बहुत साइकोलॉजिकल ट्रैप है।
हम्म,
हमने इसका रिसर्च भी किया है नेशनल कमीशन फॉर वुमेन के साथ। तो इसमें जो देखा जाता है, जो उसका दलाल होता है, जो मिडलमैन होता है, वो एक बच्ची को साइकोलॉजिकली ट्रैप करता है और उसको ये महसूस करा देता है कि I am all in all, तुम मेरे साथ रहोगी तो तुमको पैसा मिलेगा, तुमको जीने का अधिकार मिलेगा, नहीं तो तुम जीने के लायक भी नहीं हो।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो इतना उनका जो साइकोलॉजी होता है, क्योंकि पुलिस भी मिले हुए रहते हैं या फिर पुलिस के वर्दी में कोई रहते हैं, जिससे उन लोग भागते हैं तो फिर पकड़ा जाते हैं, फिर मार पड़ता है।
हुँ, हुँ।
तो ऐसी घटनाएँ उनके साथ इतनी बार रिपीट हो चुकी होती है कि जहाँ वो रिहेबिलिटेशन सेंटर में आते हैं, वो पहली बार बहुत डरे रहते हैं कि ऐसा हो सकता है कि मैं फिर से अगर छूट जाऊँ या कुछ हो जाए फिर मुझे मार पड़ेगी और मैं कभी लाइफ में जी नहीं पाऊँगी।
हुँ, हुँ। हुँ, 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 हुँ।
तो ये बहुत एक काफ़ी सहमे हुए लोग रहते हैं। लेकिन हाँ, काउंसलिंग उनके करवाया जाता है, लोग बातचीत करते हैं, कम्युनिकेशन कहीं-कहीं इश्यूज़ आता है तो आ, हम लोग सहयोग लेते हैं ट्रांसलेटर्स का, वहाँ के लोकल लोगों का, ताकि वो बात को रख सके, क्योंकि अगर मुझे भाषा ही नहीं समझ में आए वो क्या बोलना चाहती है तो बड़ा दिक्कत हो जाता है, उनका एड्रेस भी नहीं पता चलता है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
और आम, जो जो पीयर ग्रुप्स होते हैं उनका जो मतलब एक सर्वाइवर एक सर्वाइवर और एक जो तुरंत रेस्क्यूड हुई है, उन लोग का जब कॉन्वर्सेशन होता है, हम लोग चाहते हैं उनका एक्सपोजर करते हैं, तो उससे बहुत प्रभाव होता है उनका।
हुँ, हुँ। हाँ, जैसे हम इन इस पूरे मैटर को अगर हम थोड़ा-सा स्काई व्यू के साथ भी देखें तो एक चीज़ समझ में आता है कि जो सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर मिसिंग है वो है awareness, है ना?
यस।
अगर कुछ ऐसा हो भी जा रहा है तो उनको पता नहीं है इसके बाद क्या करना है। कई ऐसी महिलाएँ भी हैं, डोमेस्टिक वायलेंस ही हो जाए या फिर डाउरी के ही केसेस हैं, तो उन्हें समझ में नहीं आता है कि अगर ऐसा हुआ है तो अब क्या इसके अगेंस्ट लॉज है या फिर कैसे इस पे काम कर सकते हैं। अम, awareness फ़िलहाल कितना एसेंशियल है हमारे लिए और क्या कुछ एक नेसेसरी स्टेप्स हर इंडिविजुअल अपने साइड से ले सकता है?
देखिए, awareness तो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। जब तक आप कोई चीज़ को जानिएगा नहीं, अपना अधिकार नहीं जानिएगा, आप कोई चीज़ पे फाइट कर रहे हैं तो आप के अंदर डर तब तभी रहेगा जब आप चीज़ों को ठीक से नहीं जानते हैं।
हुँ, हुँ, हुँ।
अगर आप चीज़ों को समझ जाते हैं और आप जान जाते हैं कि हाँ यहाँ पे मैं सही हूँ, तो आप लड़ लीजिएगा उस चीज़ से।
हुँ,
पर जब समाज आपको प्रेशर देता है और आपको जानकारी नहीं है तो आप बहुत ज़्यादा डर जाते हैं। इसीलिए ज़रूरी है कि आप awareness दीजिए लोगों को। तो आ, मेरे हिसाब से सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और awareness का राइट एज होता है टीन एज।
हुँ, हुँ।
सो एक हम लोग दो तरीके से awareness को करते हैं, एक एल्डरली awareness और एक आपका टीन एज से awareness. तो जो अभी सेक्सुअल रिप्रोडक्टिव हेल्थ है ये बहुत इम्पोर्टेंट है, इसका क्या राइट्स होता है, क्योंकि um, जैसा I told you honey trap ये सब बहुत ज़्यादा चल रहा है, लोग डर जाते हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, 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 हुँ।
तो जब तक लोग लड़कियाँ, महिलाएँ, लड़के सारे अवेयर ना हों कि हम क्या कर सकते हैं और किस तरह से चीज़ों से बच सकते हैं, तब तक आ, समाज में सुधार लाना बहुत ज़्यादा दिक्कत है। क्योंकि इसको हम लोग एक बहुत ब्रॉड टर्म में बोलते हैं behavioural change communication.
हुँ, बिहेवियरल चेंज बिल्कुल, हुँ।
So BCC जो होता है वो एक इम्पैक्ट होता है, वो चार पाँच साल बाद आपको उसका असर दिखता है, क्योंकि वो समाज में एक अलग सा बदलाव होता है। लोग जानते हैं कि ये मेरा अधिकार है, अच्छा हम यहाँ जाएंगे तो हम पहले पूछेंगे, हम ट्रेन में जा रहे हैं तो हम लोकेशन देखेंगे, बताएंगे, किसी को इन्फॉर्म करेंगे।
हुँ, हुँ।
तो ये जो एक बिहेवियर में उसको लाना, एक डे टू डे एक्टिविटी में उसको लाना, तो awareness सिर्फ बता दिए कर दिए उससे नहीं, उसको एक बिहेवियरल चेंज कम्युनिकेशन के माध्यम से चीज़ों को करना पड़ेगा।
हुँ, हुँ।
तो और दूसरा बात है भाषा, क्योंकि मैं भाषा से बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ, इसीलिए मैं मानती हूँ कि हर एक चीज़ों का डॉक्यूमेंटेशन, चाहे वो सीडॉ का लॉ हो गया, कोई भी चीज़ का हो गया, कोई भी एक्ट हो गया, उसको मुंडा, संथाली, उरांव हो, हर एक भाषा में आप ट्रांसलेट कीजिए।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
उन लोगों का कल्चरल, उन लोगों का सांस्कृतिक परंपरा में क्या है उसको देखिए, उन लोगों का कस्टमरी लॉ में भी ये सब होगा, तो उसको उसके हिसाब से आप समझाइएगा तो वो ज़्यादा समझ पाएंगे, नहीं तो वो नहीं समझ पाएंगे।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, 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 हुँ।
क्योंकि एक बहुत ही सिंपल सा एग्जाम्पल है, सपोज़ एक लड़की गांव से आती है, उसने कभी देखा ही नहीं है कि माइक्रोवेव क्या है, बिकॉज़ वो लोग चूल्हा पे गोईठा पे खाना बनाते हैं, so they don't know what a microwave is. तो आप अगर उनमें वो सिमेंटिक्स फीड करना चाहिएगा कि माइक्रोवेव, तो वो लोग कुछ नहीं समझेगा, क्योंकि वो लोग उसको देखा ही नहीं है, उनको अनुभव ही नहीं है।
हुँ, हुँ। बिल्कुल। हुँ, हुँ, हुँ।
तो ये बहुत बड़ा एक गैप हो जाता है। इस गैप के लिए एक एक्सपोजर बहुत ज़रूरी होता है।
बिल्कुल। हुँ, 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 हुँ।
इसी एक्सपोजर के कारण जो हमारी आदिवासी भाई बहन लोग हैं, ये लोग बाहर जाना चाहते हैं, क्योंकि जब ये लोग मूवीज़ में देखते हैं कि वह बैंगलोर में ऐसा होता है, ऐसे सीढ़ी चढ़ जाते हैं, दे दे लाइक इट, उन लोग को मन करता है कि मैं भी वैसा चढ़ूँ, तो वो लोग बड़ा खुशी से जाते हैं।
हुँ।
लेकिन बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है कि वो दूसरी चीज़ के लिए शिकार हो जाते हैं।
बिल्कुल। अ, बिल्कुल और यहाँ पर यहाँ पर आपको समझ में आता है कि कहीं न कहीं awareness लोगों में होना कितना ज़रूरी है। सुमी जी, आज आप हमारे कार्यक्रम का हिस्सा बनी, आपने अपनी जर्नी भी बताई, क्या कुछ प्रोग्राम्स चल रहा है उस बारे में बताया, उसके लिए बहुत-बहुत शुक्रिया। और मैं उम्मीद करती हूँ कि जिस तरीके से अपनी स्ट्रगल में आप सामने आकर इतनी बहादुरी के साथ लड़ी हैं, वैसे लोग जो आपको देख रहे हैं और शायद दुर्भाग्य से उस सिमिलर सिचुएशन से कभी भी फेस किया हो तो वो भी बाहर आकर इस पर काम करें। अम, इसी के साथ हमें भी दीजिए इजाज़त, हम आपसे फिर मिलेंगे nayidishayein की अगली कड़ी में। तब तक के लिए जोहार, नमस्कार।